सब्सक्राब टो भट सिस्टर्स एंड क्लिक आन दे बेल आइकन फोर मोर अपडेट्स हेल्यो वीवर्स आज भी बनाऊंगी रेस्टरेंट स्टाइल को भी मंचूरिय ता आइए इसका रेसिप इचान देते हैं पहले हम ल्यूपोम वर्टर में 3 टेबल स्पून सॉल्ट डालेंगे अभी मैं कॉली फ्लावर के फ्लोरेट्स इसमें बॉयल कर लूगी अभी गोवी को एकदम क्रिस्पे करने के लिए हम उसके लिए एक बैटर बना लेंगे मैं ले रहे हूं तीन चमच मैदा तीन चमच कॉल्फ लावर आदा चमच सॉल्ट और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे अब मैं थोड़ा थोड़ा करके पानी डालूँगी और इसके ठिक बैटर प्रिपेर कर लूँगी अब मैं इसमें धीरे धीरे पानी डालूँगी और अच्छे से मिक्स कर लूँगी ताकि कोई लम्स ना हो बॉइल कॉली फ्लावर फ्लोरेंस को बैटर में डाल के अच्छे से मिक्स कर लूँगी इसमें हम थोड़ा थोड़ा करके कॉन फ्लावर और मैडा मिलाएंगे ताकि हमें एक धिक कॉंसिस्टेंसी मिले अभी मैं गोबी को मीडिय फ्लेम में डी फ्लावर कर दीओ यहाँ पर मैं एक के करके गोबी डाल दीओ ताकि वो एक दूसरे से चिपके ना मैं इन्हें बैचेस में फ्राई कर दियूँ जब यह स्लाइकली गोल्डेन हो जाएंगे तो मैं इन्हें प्लेट में निकाल लेंगे अब इन्हें हाई फ्लेम में दुबारा 30 सेगंड के लिए डी फ्राई करेंगे अब ये एकदम क्रिस्प लग रहे तो मैं इन्हें प्लेट में निकाल लूँगे तो चलिए अभी सॉस बना लेते हैं यहाँ पर मैंने लिया है तीन चमच देल तीन चमच गार्लिक एक चमच मिल्ची और एक मीडियम अनियन इन्हें एक मिनित तक पका लूँगी और डालूँगी एक चमच नमच और एक चमच काली मिच अब में टाल्यू सॉय सॉस चिली सॉस अब मैं अट करें थोड़ा से स्प्रिंग अनियन्स अब मैं अट करें थोड़ा से स्प्रिंग अनियन्स में एक चमच कॉ फार और उसमें पानी मिलाकर उसका स्लड़ी बना लूँगी यहां मैंने डाला हाफ कप पानी और एक एक चमच करके कॉन स्था स्लरी को मैं मिला लूँगी इस स्थे सॉस गारा हो जाएगा अब मैं सॉस में डालूँगी गोबी और इन्हें अच्छे से मिला लूँगी यहां मैंने एड़ किया है थोड़े से स्प्रिंग आनियन और हमारा गोबी मंचूरियन प्लेट करने के लिए रेडी है अब मैं अब मैं करे लिए से से बियां आनियन और हमाली है